Hello friends, welcome back to my YouTube channel. My name is KHUSHi. आज फ्रेंड्स मैं vat savitri makeup look लेके आई हूँ। आई होप कि फ्रेंड्स आपको ये मेकअप लुक बहुत पसंद आएगा। वैसे फ्रेंड्स ये मेकअप और जल्दी आ जाना चाहिए था, लेकिन मैं लेट हो गई फ्रेंड्स। थर्टी का है ये फास्ट, लेकिन मैं ट्वेंटी नाइन में ही वीडियो अपलोड करूँगी। आई होप फ्रेंड्स कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आएगी और आपके लिए बहुत यूज़फुल रहेगी। मैंने beginners step by step makeup किया है फ्रेंड्स। मेकअप मुझे भी इतना अच्छी तरह से नहीं आता, इसलिए मैं बिगनर्स मेकअप लुक इसलिए लेके आई हूँ क्योंकि अगर जिससे नहीं आता वो इजीली क्रिएट कर सकें। फ्रेंड्स अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Let start my video. तो फ्रेंड्स ये सबसे पहले मैं स्किन केयर कर रही हूँ। तो ये फ्रेंड्स Good vibes का rose glow toner है, नो पैराबिन नो अल्कोहल। और फ्रेंड्स हमें टोनर अप्लाई करना चाहिए जिससे हमारे ओपन जो ओपन पोर्स होते हैं वो मिनिमाइज़ होते हैं, स्किन हमारी हाइड्रेट होती है। तो ये फ्रेंड्स मैंने टोनर अप्लाई कर लिया है। अब फ्रेंड्स आती है टोनर की सॉरी सीरम की बारी। तो ये Good vibes का rose hip radiant glow face serum है। आ, तो फ्रेंड्स ये सीरम भी बहुत अच्छा है। टोनर का और सीरम का दोनों का मैंने इनका चैनल पे रिव्यू कर रखा है। अगर फ्रेंड्स आप डिटेल में वीडियो चाहते हो तो आप देख सकते हो, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, आप चेक कर लेना। तो ये फ्रेंड्स मैं सीरम अप्लाई कर चुकी हूँ। और फ्रेंड्स अब आती है फ्रेंड्स मॉइस्चराइज़र की बारी। तो ये पॉन्ड्स का super light gel oil free moisturizer है friends, for non sticky glowing skin, hyaluronic acid plus vitamin E है फ्रेंड्स इसमें। ये ऑयली स्किन वालों के लिए बहुत अच्छा मॉइस्चराइज़र है। इसमें फ्रेंड्स ये जेल मॉइस्चराइज़र है, आप चाहें तो इसे यूज़ कर सकते हैं गर्मियों में। अब फ्रेंड्स आती है लिप बाम की बारी। तो ये फ्रेंड्स Purple का Childhood Besties lip balm है। ये भी फ्रेंड्स बहुत अच्छा लिप बाम है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, आप चेक कर लेना। लिप बाम भी हमें यूज़ करना चाहिए जिससे हमारे लिप्स मॉइस्चराइज हो जाते हैं। तो स्किन केयर फ्रेंड्स मेरा डन हो गया है। तो चलिए हम बात करते हैं हम मेकअप। तो सबसे पहले फ्रेंड्स यूज़ करते हैं हम प्राइमर। प्राइमर फ्रेंड्स हमें यूज़ करना चाहिए जिससे हमारा बेस बहुत अच्छे से निकल के आता है और जो हमारे ओपन पेज जो हमारे ओपन पोज होते हैं वो बिल्कुल हाइड हो जाते हैं। तो सब चीज़ों का डिटेल में वीडियो फ्रेंड्स मैं बनाऊंगी, Purple हॉल आएगा, उसी में मैं सारी चीज़ों को आपको बताऊंगी कि मुझे कौन सी चीज़ अच्छी लगी है, कौन सी चीज़ नहीं अच्छी लगी है। फ़िलहाल तो फ्रेंड्स आप मेकअप देखिए, अब मैं कुछ नहीं बता रही हूँ आपको कि क्या चीज़ अच्छी है क्या चीज़ नहीं अच्छी है। इसके आगे फ्रेंड्स Purple हॉल आएगा, दो तीन दिन चार दिन जो भी है, मैं नेक्स्ट वीडियो ज़रूर लेके आऊँगी, उसमें मैं आपको ज़रूर बताऊँगी। तो ये फ्रेंड्स स्टे क्वर्की का ये फाउंडेशन है, ये फ्रेंड्स लिक्विड फाउंडेशन है एंड इस विद विटामिन ई है फ्रेंड्स इसमें। तो ये फ्रेंड्स मैं टैप टैप करके फाउंडेशन को लगा लेती हूँ।
फाउंडेशन फ्रेंड्स हमें जहाँ जहाँ फाउंडेशन नीड है वहाँ वहाँ हम सारे में लगा लेते हैं फ्रेंड्स। नेक को कभी नहीं छोड़ना चाहिए फ्रेंड्स कि आपने फेस पे लगा लिया और नेक पे नहीं लगाया। ईयर पे, नेक पे, सबों पे फाउंडेशन लगाना चाहिए। अब फ्रेंड्स मैं एक ब्यूटी ब्लेंडर ले रही हूँ, पानी में डिप करके और उसे स्क्यूज करके फ्रेंड्स उसी से अपना सारा फाउंडेशन ब्लेंड करूँगी। आप चाहें तो फ्रेंड्स ब्रश से भी कर सकते हैं, लेकिन मैं ब्यूटी ब्लेंडर से कर रही हूँ। और बाद में बताऊँगी फ्रेंड्स मुझे फाउंडेशन कैसा लगा, क्योंकि वीडियो फिर ज़्यादा लंबी हो जाएगी, इसकी वजह से फ़िलहाल मैं अभी कुछ नहीं बता रही हूँ। आप सिर्फ मेरा मेकअप देखिए कि मैंने किस तरह से मेकअप किया है। तो फ्रेंड्स मेरा फाउंडेशन ब्लेंड हो गया है। अब आती है फ्रेंड्स कंसीलर की बारी। तो ये भी फ्रेंड्स स्टिक वेरी का ही कंसीलर है, लिक्विड कंसीलर है फ्रेंड्स ये। तो मैं फ्रेंड्स इन्हें हाईलाइट पॉइंट पे लगा रही हूँ। इससे फ्रेंड्स हमारे जो डार्क एरिया होता है वो हाइड हो जाता है, इसलिए हम कंसीलर यूज़ करते हैं। एक्ने के निशान होते हैं फ्रेंड्स, जहाँ जहाँ आपको नीड है, जहाँ आपको लग रहा है कि हाँ हमारे यहाँ पे लाइट एरिया है। शेड फ्रेंड्स मेरा इसमें सैंड डेट टू है। ये ब्राउज़ को भी फ्रेंड्स मेरे को हाईलाइट करना है, इसलिए मैं अभी इस पर कंसीलर लगा दे रही हूँ, जिससे मेरी जो ब्राउज़ है वो अलग से हाईलाइट होगी। अब इसको भी फ्रेंड्स मैं ब्लेंड कर लेती हूँ ब्यूटी ब्यूटी ब्लेंडर से। ब्लेंडिंग में फ्रेंड्स हमें ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। और ये फ्रेंड्स स्विस ब्यूटी का आई शेडो पैलेट है, सॉरी आई शेडो पैलेट नहीं है फ्रेंड्स, ये आईब्रोज पैलेट है। और इसमें से फ्रेंड्स मैंने ब्लैक कलर पे पिक किया है और मैं इसे अपनी ब्राउज़ को बना लेती हूँ फ्रेंड्स। मेरी ब्राउज़ फ्रेंड्स ज़्यादा लाइट है इसलिए मैं ब्लैक कलर ले रही हूँ। और ये भी फ्रेंड्स बहुत अच्छा स्विस ब्यूटी का आई शेडो पैलेट है, सॉरी बार बार आई शेडो पैलेट बोल रही हूँ मैं, स्विस ब्यूटी का आईब्रोज पैलेट है फ्रेंड्स ये, और बहुत अच्छा है फ्रेंड्स ये। ये मैंने मीशो से मंगाया था, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। अब फ्रेंड्स ये कॉम्पैक्ट है, ये स्टिकवेरी का ही कॉम्पैक्ट है फ्रेंड्स। अब जो हमने फ्रेंड्स अपना फाउंडेशन और कंसीलर वगैरह लगाया उसको हम लॉक कर लेते हैं इससे, जिससे हमारा बेस जो है और अच्छे से आएगा निकल के। और फ्रेंड्स अभी गर्मियाँ हैं, आपको पता है समर सीज़न चल रहा है, तो हमें जो स्वेटिंग वगैरह होती है, नेक पे भी लगा लेती हूँ फ्रेंड्स मैं।
तो क्या कॉम्पैक्ट लगा लिया है फ्रेंड्स। अब आती है आई शेडो की बारी। तो ये फ्रेंड्स आई शेडो मैं अभी बता दे रही हूँ, जिसमें से रेड कलर ये बिल्कुल गिरा हुआ आया है, मतलब बेकार है इसमें रेड कलर। अब फ्रेंड्स मैं इसमें से ब्राउन कलर पिक कर रही हूँ। ये भी स्टे क्वेरी का फ्रेंड्स सेक्सी आईज, इसमें नाइन कलर है फ्रेंड्स। और मैं ब्राउन कलर पिक करके सबसे पहले मेरा मैं साड़ी में रेड और वाइट कलर ज़्यादा है फ्रेंड्स, तो सबसे पहले मैं नीचे पूरे ही कट क्रीज से ऊपर ऊपर भी फ्रेंड्स मैं ब्राउन कलर लगा रही हूँ पूरी ही आईज़ में इस तरह से। बहुत ही इजी है फ्रेंड्स, अगर आपको कुछ ज़्यादा आईज़ का मेकअप नहीं आता तो सबसे पहले आप पिंक कलर या ब्राउन कलर अपनी आईज़ में लगाइए। कट क्रीज में लगाइए फ्रेंड्स या फिर ऊपर तक लगाइए, वो आपकी मर्जी है। और ब्लेंडिंग पे ज़्यादा ध्यान दीजिए फ्रेंड्स, जो शेड है वो शेड फिर आपकी साड़ी के अकॉर्डिंग या सूट के कुर्ती के जो भी पहन रखा है उसके अकॉर्डिंग लगाइए। ये पूरा फ्रेंड्स मैंने ब्राउन कलर लगा लिया है। तो फ्रेंड्स पूरी आईज़ पे ही मैंने ब्राउन कलर लगा लिया है। यही कलर फ्रेंड्स मैं नीचे भी, शायद मुझे लगता है फ्रेंड्स जो रेड कलर और गोल्डन कलर लगाया है शायद वो वीडियो वो वाली क्लिप कट गई है मेरे से, इसकी वजह से आपको नहीं दिखा। मैंने हाफ में रेड और हाफ में गोल्डन लगाया था, सॉरी फ्रेंड्स वो वीडियो शायद निकल गई मेरे से। ये नीचे फ्रेंड्स मैं लोअर लैश लाइन पे भी लगा ले रही हूँ यही रेड कलर जो है। ये फ्रेंड्स क्लोसल का मस्कारा है, मेबेलिन का मस्कारा फ्रेंड्स, ये बहुत अच्छा है। अगर आप कोई अफोर्डेबल और अच्छा मस्कारा देख रहे हो तो फ्रेंड्स बहुत अच्छा मस्कारा है ये। इसको फ्रेंड्स मुझे वन ईयर हो गया यूज़ करते करते और मुझे बहुत, मेरा फेवरेट मस्कारा है फ्रेंड्स, ये मुझे बहुत अच्छा लगता है।
अब ये फ्रेंड्स स्टे क्वेरी का ही आईलाइनर है, ब्लैक आईलाइनर है फ्रेंड्स, ये स्केच वाला है फ्रेंड्स, ये लिक्विड है वैसे लेकिन है स्केच वाला। मैं लाइनर लगा चुकी हूँ फ्रेंड्स। अब आती है फ्रेंड्स काजल की वाली। तो ये भी फ्रेंड्स स्टे क्वेरी का ही काजल है और काजल फ्रेंड्स ये बहुत अच्छा लगा मुझे, वाटर रेसिडेंस। तो अपर वाटर लाइन में और lower lash lower water line में दोनों में लगा लिया है फ्रेंड्स मैंने। अब फ्रेंड्स आती है कॉन्टोरिंग की बारी। तो मैं फ्रेंड्स स्टे क्वेरी की लिपस्टिक है फ्रेंड्स ये, तो मैं उसी से कॉन्टोरिंग कर रही हूँ। कॉन्टोरिंग से फ्रेंड्स अगर आपका जो फेस है वो थोड़ा हैवी है तो इससे फ्रेंड्स आपका फेस बहुत पतला लगेगा। अगर फ्रेंड्स आपके पास कॉन्टोरिंग करने के लिए कुछ नहीं है तो आप अपनी ब्राउन कलर की लिपस्टिक से भी कर सकते हैं। पाउडर से फ्रेंड्स मुझे समझ में नहीं आता, इसलिए मैं पाउडर से नहीं करती हूँ। तो फ्रेंड्स देखो थोड़ा सा फेस पतला लग रहा है। अब फ्रेंड्स आती है ब्लश की बारी। तो ये भी फ्रेंड्स स्टे क्वेरी का ही ब्लश है। ब्रंच रेडी टू शेड है फ्रेंड्स इसमें और बहुत ही अच्छा है ये, मुझे अच्छा लगा ये, पिगमेंटेड है ये। अब फ्रेंड्स आती है हाइलाइटर की बारी। तो अब ये फ्रेंड्स स्टे क्वेरी का ही हाइलाइटर है, ये ग्लिटर वाला हाइलाइटर है फ्रेंड्स। फेस एंड बॉडी दोनों पे लगा सकते हैं फ्रेंड्स इसको। लस डस्ट वाला है ये, तो थोड़ा सा न्यू था ये तो मैंने ये ले लिया। और मैं आपको फ्रेंड्स बताऊंगी इसकी डिटेल में कि ये मुझे कैसा लगा। तो ब्राउज़ पे भी ब्राउज़ बोन पे भी लगा लिया है फ्रेंड्स मैंने कि थोड़ा सा ये हाईलाइट हो अलग से और अच्छी लगती है फ्रेंड्स, अलग से दिखती है तो चमक आती है। तो ये फ्रेंड्स स्टे क्विरी की ही मिनी लिपस्टिक है और पहले मैं फ्रेंड्स इनको यूज़ कर चुकी हूँ। ट्वेल्व शेड आते हैं फ्रेंड्स इसमें और बहुत अच्छी है फ्रेंड्स लिपस्टिक। आप देख रहे होगे एक ही बार में कितना अच्छा सा शेड दिया है इसने। ये देखिए बहुत ही अच्छी लिपस्टिक है, लॉन्ग लास्टिंग है फ्रेंड्स। सबसे अच्छी बात है कि जितनी मिनी लिपस्टिक है उतना ही लॉन्ग लास्टिंग है। अब फ्रेंड्स मैं बिंदी लगा लेती हूँ। बोलते हैं friends Vat Savitri makeup look में सोलह श्रृंगार करते हैं, तो सोलह तो नहीं किए हैं फ्रेंड्स, लेकिन जितना मुझे लगा है उतना किया है मैंने। और फ्रेंड्स मैं अपनी हेयर स्टाइल बना लेती हूँ। ऑन कैमरा नहीं बनाई है फ्रेंड्स मैंने, ऑफ कैमरा बनाई है क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाती है। और कुछ नहीं किया है फ्रेंड्स मैंने, खाली एक बन ले लिया है। बन से मैंने पीछे फ्रेंड्स अपने बालों का रोल करके बस बन लगा लिया है और ऊपर फ्रेंड्स पफ सा बना लिया है मैंने, पीछे क्लेचर लगा लिया है और साइड में फ्रेंड्स मैंने फ्लावर लगा लिए हैं इसमें। ये आर्टिफिशियल फ्लावर है फ्रेंड्स। और ये चूड़ा वगैरह सब मीशो से लिया है फ्रेंड्स। ज्वेलरी भी मीशो की है, साड़ी भी मीशो की है। चूड़ा हॉल फ्रेंड्स मैं इसके बात करूँगी। तब तक के लिए friends bye bye, take care.